नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Pkeducationcore पर। आज हम बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया के जंगलों में जो तेज़ी से आग लगी उसके बारे में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं। ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट के जंगलों की स्थिति बहुत ही बहुत ही भयावह हो चली है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के जंगलों में लगी इस आग में हजारों बेजुबान जीव जंतु मारे जा चुके हैं। वर्ष 2019 के आखिर में लगी ऑस्ट्रेलिया के जंगलों में काफ़ी तेज़ी से जो आग फैल रही है, इस आग से जंगल का लगभग ये फाइव वन फाइव ना होके ये 40 मिलियन क्षेत्र लगभग बर्बाद हो चुका है। साथ ही पूरे विश्व में पर्यावरण को क्षति पहुंचने के कारण स्थिति बदतर होती जा रही है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार इस प्राकृतिक आपदा में अब तक करीब 20 से अधिक लोगों के मारे जाने की पुष्टि हुई है तथा गर्म हवा और जहरीले धुएं के चलते ऑस्ट्रेलिया के ये इलाके एक तरीके से हाँफ से गए हैं। हालात ये है कि इस वक्त में ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा दुनिया की सबसे प्रदूषित जगह बन गई है और यहाँ आपातकाल घोषित कर दिया गया था। अब देखेंगे जंगलों की आग का क्या कारण होता है। अभी पिछले वर्ष हमने देखा कि किस तरह से अमेज़न के वनों में आग लगी थी, उसको अभी भुला ही नहीं पाए थे कि अब ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट के जंगलों की आग का मंजर हम सब देख रहे हैं। यह सब बदलते जलवायु परिवर्तन का नतीजा है। इस आग में झुलसे जानवरों को बचाने का राहत कार्य अभी भी जारी है, परंतु यह दृश्य कितना कठिन है जहां हजारों बेजुबान जानवरों की रोज मृत्यु हो रही है। दरअसल ऑस्ट्रेलिया में लगी इस आग के पीछे मुख्य रूप से ग्लोबल वार्मिंग को ही जिम्मेदार माना जाएगा। जलवायु परिवर्तन के कारण ऑस्ट्रेलिया में तापमान काफ़ी तेजी से बढ़ा है और इस वर्ष यहाँ बारिश ना के बराबर हुई है। ऑस्ट्रेलिया में पड़ने वाली भीषण गर्मी, सूखा और पिछले तीन महीनों में चल रही तेज गर्म हवाओं जैसी कुछ ऐसी घटनाएं रही हैं जिसके कारण ये आग जंगलों के अलावा आसपास के इलाकों तक भी फैल गई है। ये आग वर्ष 2019 के जुलाई महीनों से लगी है। ऑस्ट्रेलिया में लगी इस आग से न्यू साउथ वेल्स का करीब 40 हेक्टेयर इलाका पूरा बर्बाद हो चुका है। अब देखेंगे, अब बात चाहे अमेरिका के कैलिफोर्निया के जंगलों में लगने वाली आग का हो या फिर रूस के साइबेरिया और ब्राज़ील के अमेज़न वर्षा वनों में पैदा होने वाली वनाग्नि की घटनाओं की, इन सब के पीछे कारण जलवायु परिवर्तन ही जिम्मेदार है। हालांकि जंगलों में लगने वाली आग की कुछ परिस्थितियों में इंसानी भूमिका भी जिम्मेदार होती है। देखा जाए तो वर्ष 2019 में जंगलों में आग की ज़्यादातर घटनाओं में इंसानी भूमिका मुख्य रूप से जिम्मेदार है। एक आंकड़े के मुताबिक ऑस्ट्रेलिया में लगभग बासठ हजार आग की घटनाएं सालाना दर्ज की जाती हैं और इनमें से करीब 13% घटनाएं मानव जनित कारणों से होती हैं।
क्या है वनों की आग और इसके पीछे परिणाम? वनाग्नि एक ऐसी दुर्घटना है जब किसी प्राकृतिक या मानवीय कारण से किसी वन के एक भाग में या पूरे वन में ही आग लग जाती है और उस वन की वनस्पति एवं जैव विविधता खतरे में पड़ जाती है। वनाग्नि अपने विशाल आकार के कारण इसके उद्गम स्थान से आगे फैलने की गति एवं इसकी दिशा बदलने व खाली स्थानों जैसे सड़कों, नदियों आदि से आगे बढ़ जाने की क्षमता के कारण यह अन्य अग्नियों से अलग हो जाती है। जंगलों में ऐसी आग की स्थिति तब पैदा होती है जब वनस्पतियां और मिट्टी सूख जाते हैं और आर्द्रता बहुत ही कम हो जाती है। इसके अलावा जंगलों में ये आग प्राकृतिक कारणों जैसे आकाशीय बिजली गिरने से या प्राकृतिक रूप से वन में उत्पन्न घर्षण से लग सकती है। साथ ही जंगलों में लगने वाली ये आग मानव निर्मित भी हो सकती है, जिसमें किसी की लापरवाही से सूखे वन में सुलगती हुई सिगरेट या माचिस की तीली फेंक देने जैसे कृत्य भी शामिल हैं। जानकारों का कहना है कि जंगलों में लगने वाली आग जंगल में मौजूद सूखे झाड़ फूस और हवा के प्रभाव में तेजी से फैलती है। अब हम देखें, इस तरह की आग का सबसे ज़्यादा असर कार्बन चक्र पर पड़ता है। जंगल ही CO2 को सोखते हैं, ऐसे में जब जंगल ही नहीं रहेंगे तो इसका सीधा असर हमारे पर्यावरण पर पड़ेगा। साथ ही जंगलों में आग लगने से जैव विविधता को भी खतरा हो जाता है। इसके अलावा कृषि और विकास कार्यों में मृदा क्षरण की समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं। साथ ही इस तरह की घटनाओं से स्थानीय सांस्कृतिक व्यवस्था भी खराब होती है। ऐसे में कई स्थानीय जनजातियों जिनका अस्तित्व वहाँ की जैव विविधता और प्राकृतिक पर्यावरण पर निर्भर करता है, वो भी खतरे में आ जाती हैं। तो ये था आज का पूरा वीडियो जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया कि जंगलों में जो आग लगती है उसके पीछे क्या-क्या कारण हो सकते हैं। वो कारण मानवजनित भी हो सकते हैं और प्राकृतिक आपदाएं भी हो सकती हैं। तो इन अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप हमारे चैनल के हर अपडेट से जुड़े रहें। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार। अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी।